नमस्कार दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं Soya Badi ki sabji. इस तरह से आप भी ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। Soya Badi ki sabji बनाने के लिए हमने 200 ग्राम Soya Badi को अच्छे से भिगोकर इसे तीन चार पानी अच्छे से धोकर निचोड़ लिया है। तीन लाल टमाटर लिया है, दो इंच अदरक का टुकड़ा लिया है और दो हरी मिर्च लिया है। सबसे पहले हम एक मिक्सर ग्राइंडर जार लेंगे और इसमें टमाटर, अदरक और हरी मिर्च को काट कर ऐड कर देंगे और थोड़ा सा पानी डालकर इसे हम बारीक पीस लेंगे। देखिए, हमने सारी चीज़ों को बारीक पीस लिया है। अब हम गैस में एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और कढ़ाई में दो बड़ी चम्मच सरसों का तेल ऐड कर देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें बड़ी को डाल देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रख के बड़ी को हम तीन से चार मिनट तक फ्राई कर लेंगे। बड़ी का सब्जी बिना फ्राई किए भी बना सकते हैं, पर फ्राई कर लेने से इसमें क्रंची आ जाती है तो सब्जी का टेस्ट और भी बढ़ जाता है। ध्यान रहे, बड़ी को बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये टाइट हो जाएगी तो सब्जी का टेस्ट भी अच्छा नहीं लगेगा। बड़ी फ्राई हो गया है, अब हम बड़ी को निकाल लेंगे और सेम कढ़ाई में हम दो चम्मच सरसों का तेल ऐड कर देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, हम इसमें आधा छोटा चम्मच जीरा और एक तेज़पत्ता और दो लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। गैस के फ्लेम को लो रख के हम मसाले को चटकने देंगे। देखिए, मसाला अच्छे से चटक गया है। अब हम इसमें टमाटर, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देंगे, जो हमने पहले ही पीस के रख लिया था। साथ में हम सूखे मसाले भी ऐड कर देंगे। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और दो चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रख के हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे। मसाले को हम लगातार चलाते हुए भूनेंगे, नहीं तो मसाले जो है कढ़ाई में चिपक जाएगा। मसाला अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड कर देंगे। कसूरी मेथी को हमने पहले ही सेक के रख लिया था। और एक चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड कर देंगे और स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। इसके बाद हम दो मिनट तक इन सारे मसाले को अच्छे से भून लेंगे। अब देख सकते हैं मसाला जो है बहुत अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें Soya Badi ऐड कर देंगे और Soya Badi को हम मसाले के साथ एक मिनट तक चलाते हुए भून लेंगे। मसाला और Soya Badi को हमने भून लिया है। अब हम इसमें एक गिलास पानी ऐड कर देंगे और गैस के फ्लेम को मीडियम रख के हम 10 मिनट तक पकाएंगे और बीच-बीच में इसे एक दो बार चला लेंगे।
पाँच मिनट के बाद हम सब्जी को एक बार चला लेंगे और इसे फिर से ढककर पाँच मिनट तक और पकाएंगे। सब्जी को पकते हुए टोटल दस मिनट हो गया है। अब हम सब्जी को एक बार चेक कर लेते हैं। देखिए सब्जी हमारा बनकर तैयार है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सब्जी को एक सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे। इतना डिलीशियस Soya Badi का सब्जी बनकर तैयार है। एक बार आप लोग भी इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। जैसा कि आप लोगों को पता है, Soya Badi में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है, इसलिए Soya Badi को हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर खाना चाहिए। अगर जिन लोगों को Soya Badi का सब्जी पसंद नहीं है, आप एक बार इस तरीके से ज़रूर बना कर दीजिएगा, वे लोग भी मांग मांग कर खाएंगे।
ये।
सब्जी को आप रोटी, पराठे, पूरी, दाल चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, Share, Comment करना ना भूलें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नए recipe के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.